Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, ये MCQ क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है, सीरीज वन है एंड अध्यायवार जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं हर एक टॉपिक से, तो मैं टॉपिक वाइज बता रही हूँ। आज का टॉपिक है कोशिका विज्ञान एवं अनुवांशिकी। इस टॉपिक से जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चंस आज इस वीडियो में बता रही हूँ। दोस्तों, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहेगा। दोस्तों, ये सभी वीडियोज आपके MCQ क्वेश्चन हर रोज पाँच बजे आपको मिलते रहेंगे एंड इसके साथ साथ थ्योरिकल टॉपिक्स भी मिलते रहेंगे, लेकिन ये MCQ क्वेश्चन हर रोज पाँच बजे आपको मिलेंगे। तो दोस्तों चले चलते हैं आज के टॉपिक पर। पहला क्वेश्चन है, कोशिका का अध्ययन कहा जाता है। चार ऑप्शन है। कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है? साइटोलॉजी। एंड उसी प्रकार ऊतक के अध्ययन को क्या कहा जाता है? हिस्टोलॉजी। एंड जूलॉजी किसको बोला जाता है? जंतु विज्ञान को। वनस्पति विज्ञान को बॉटनी बोला जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस कोशिकाओं को ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है? चार क्वेश्चन है, कौन सही आंसर है इसमें? तो इसका सही जवाब है गोल्जी काय। दोस्तों गोल्जी काय को कोशिका का यातायात प्रबंधक यानी ट्रैफिक पुलिस बोला जाता है, क्योंकि दोस्तों यह परिवहन का कार्य करता है। जहां प्रोटीन की कम जरूरत होती है वहां से प्रोटीन उठा करके जिस अंग को ज्यादा जरूरत होती है प्रोटीन को, उसको दे देता है। यानी कि जैसे आप हाथ से कार्य कर रहे हैं तो आपके दूसरे अंग को तो कम काम करना पड़ रहा है, तो वहां से प्रोटीन उठा करके आपके हाथ को दे देगा, यानी कि यह यातायात का प्रबंधन करता है। यानी गोल्जी का जो है ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यह कोशिकीय स्रावों के भरण, भंडारण एवं प्रसंस्करण के लिए एक तरह से स्टेशन के रूप में कार्य करता है। नेक्स्ट वीडियो है दोस्तों, इनमें से कौन व्यवस्थित अभिव्यक्ति और परिभाषा से उपयुक्त मिलान है? आपको मिलान करना है। एक तरफ जैव ऊर्जा, स्वास्थ्य, ऊर्जा, पोषण, एक तरफ एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, स्वास्थ्य झलक, अच्छे स्वास्थ्य का मूल, जीवन का आधार, ये दिया हुआ है, तो आप मिलान कीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको जो आपको आता होगा उस चीज को मिलान कीजिए। आपको इसमें पोषण, सबसे पहले पोषण देखते हैं। तो पोषण हमारा, जब हम अच्छा पोषक तत्व नहीं लेंगे तो हमारा अच्छा स्वास्थ्य कभी नहीं हो सकता। तो पोषण क्या होगा? अच्छे स्वास्थ्य का मूल होगा, यानी चौथा का तीन सही होगा।
तो किसी भी ऑप्शन में देखिए चौथा का तीन कौन है, तो बी में दिख रहा है चौथा का तीन। एंड दोस्तों ऊर्जा क्या है? हमारे स्वास्थ्य की झलक है, क्योंकि हमको कोई देख के ये जान सकता है कि ये ऊर्जावान है, हमारे अच्छे स्वास्थ्य का झलक है कि हम ऊर्जावान है। और स्वास्थ्य क्या है? जीवन का आधार है। और जैव ऊर्जा क्या है? एटीपी। इसी से हमको हमारे शरीर में ऊर्जा मिलती है। जो भी हम खाते हैं वो एटीपी यानी ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट होता है। इस प्रकार इसका सही आंसर है बी। तो इसका सही मिलान हम कर देते हैं, जैसे कि जैव ऊर्जा एटीपी एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, स्वास्थ्य है जीवन का आधार, ऊर्जा स्वास्थ्य की झलक है, पोषण अच्छे स्वास्थ्य का मूल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊतक के अध्ययन को जाना जाता है। ऊतक के अध्ययन को क्या जाना जाता है दोस्तों? हिस्टोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एंड दोस्तों मांसपेशी, मांसपेशी के अध्ययन को मायोलॉजी बोला जाता है, इस सबको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि ऊतक किसे कहते हैं? ऊतक कहते हैं किसे कहते हैं? जैसा कि आप सबको जानकारी होगा, तो इसमें सही आंसर क्या है कि समान रचना व समान कार्य करने वाली कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं। दोस्तों आपको पता है कि कोशिका हमारे जीवन की सबसे छोटी इकाई होती है, जिसमें विभिन्न प्रकार की जैविक क्रियाओं के क्रियान्वयन के लिए सभी अंग उपस्थित होते हैं। कोशिकाओं का ऐसा समूह जिसमें कोशिकाएं उद्गम, आकृति, परिवर्धन तथा कार्य की दृष्टि से समान होती हैं, वो ऊतक कहलाती है। मानव शरीर में विभिन्न प्रकार के मानव शरीर विभिन्न प्रकार के ऊतकों से बना होता है। वह जीव जिनका शरीर एक से अधिक कोशिकाओं का बना होता है उसे क्या कहते हैं? मल्टी सेल्यूलर यानी बहुकोशिकीय। जिसका एक कोशिका से बना होता है उसको एक कोशिकी यूनिसेल्युलर बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जीवन की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो जीवन की सबसे छोटी इकाई क्या है दोस्तों? कोशिका, सेल। हमारे जीवन की सबसे छोटी इकाई क्या है? कोशिका। विभिन्न कोशिकाओं के समान कोशिकाओं के समूहन से क्या बनता है? ऊतक बनता है। विभिन्न ऊतकों से क्या बनता है? हमारे अंग का निर्माण होता है। विभिन्न अंग मिलकर हमारा शरीर का निर्माण होता है। इस प्रकार सबसे छोटी इकाई क्या है? कोशिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारा शरीर असंख्य छोटी छोटी जीवित इकाइयों का बना होता है, जिन्हें क्या कहते हैं? आपको सही आंसर आ गया होगा, जिसे क्या कहते हैं? कोशिका।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट है, कोशिका चारों तरफ से घिरी होती है, किससे घिरी होती है? इन चारों ऑप्शन में सही आंसर दीजिए, किससे घिरी होती है? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन। दोस्तों इसको सेल मेम्ब्रेन या कोशिका झिल्ली कहते हैं और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के भी नाम से इसको बोला जाता है। यानी तीन प्रकार से इसको नाम दे सकता है, कोशिका झिल्ली, कोशिका कला एंड सेल मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इन चार नामों से दे सकता है। जो कोशिका चारों तरफ से जिस झिल्ली से घिरी होती है उसको किसने नामों से जाना जाता है? कोशिका झिल्ली, कोशिका कला, सेल मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है, और इसी जिसे इसके अंदर कोशिका झिल्ली के अंदर साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य भरा होता है, गाढ़ा तरल पदार्थ, जिसमें बहुत सारे अंग होते हैं, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी काय और लाइसोसोम, राइबोसोम्स, बहुत सारे अंग होते हैं, सभी अंग उसमें विद्यमान होते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कोशिका के अंदर गाढ़ा तरल पदार्थ होता है जिसे क्या बोलते हैं, जिसे मैं अपने पहले एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, तो अब क्वेश्चन का आंसर देना आसान हो गया है आपके लिए। तो कोशिका के अंदर गाढ़ा तरल पदार्थ भरा होता है जिसे हम क्या कहते हैं? साइटोप्लाज्म। क्या कहते हैं? साइटोप्लाज्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोशिका के किस भाग को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? किस भाग को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? तो सही आंसर क्या है? राइबोसोम। राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है दोस्तों, क्योंकि राइबोसोम एक कला रहित मेम्ब्रेन मेम्ब्रेनलेस कोशिकांग है। इसमें प्रोटीन निर्माण से संबंधित मशीनरी होते हैं जिसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं दोस्तों। ये हमारा राइबोसोम क्या होता है, कहाँ पे होता है कि प्रत्येक कोशिका में हजारों राइबोसोम होते हैं जो खुरदुरे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बाहरी सतह पर छोटे-छोटे बिंदुओं का आकार का होता है, वही राइबोसोम्स होता है दोस्तों, जो एक आणविक मशीन के रूप में काम करता है, जो उसमें एक आणविक मशीन होती है जो प्रोटीन को बनाती है, इसीलिए इसको प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है गाल्जी काय को, रा, राइबोसोम्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा एक प्रकार का सेलुलर श्वसन है जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होता है? दोस्तों बहुत ही सोच के आंसर दीजिएगा, चार ऑप्शन है दोस्तों। जैसा कि आंतरिक शोषण और बाह्य श्वसन होता है, उसमें से आंतरिक श्वसन में सेलुलर श्वसन होता है दोस्तों, बाह्य श्वसन फेफड़ों में होता है, आंतरिक श्वसन कोशिकाओं में होता है। तो ये क्या कह रहा है, सेलुलर श्वसन जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होता है। तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो चीज संपन्न में होता है वो उसके क्या कहते हैं, वायवीय श्वसन, वायुवी वायुजीवी श्वसन कहिए चाहे वायवीय श्वसन कीजिए, ठीक है। तो वायवीय श्वसन एक प्रकार का सेलुलर श्वसन है जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होता है। यह क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है। कैसे होता है दोस्तों, जैसे कि हम सांस लेते हैं, हम बाहर से ऑक्सीजन ग्रहण किए और वहां पे फेफड़े में जो एल्वियोलाई होता है वहां पे बहुत सारे रक्तवाहिनियां जो हम हमारा हृदय जो जुड़ा होता है, पल्मोनरी धमनी जो हृदय का फेफड़ों से जुड़ा होता है, वहां से हृदय से बहुत सारे अशुद्ध रक्त को फेफड़ों में ले जाता है। और इधर से जो हम ऑक्सीजन लेते हैं तो क्या होता है कि एल्वियोलाई से विसरित होकर ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन जो है क्या करता है, रक्त रक्त नलिकाओं में चला जाता है, रक्त कोशिकाओं में चला जाता है। और जो फेफड़े से पल्मोनरी धमनी जो है खराब रक्त लेकर के रक्त को शुद्ध करने के लिए फेफड़ों में जाती है, वो वहां से कार्बोहाइड्रेट जो होता है, कार्बोहाइड्रेट नहीं, जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो बाहर निकल आती है और जो हम ऑक्सीजन लेते हैं वो अंदर चली जाती है। और वहां रक्त वाहिनियों में जाकर के जो उसमें हीमोग्लोबिन होती है, उस हीमोग्लोबिन के माध्यम से हमारे समस्त शरीर में यानी कोशिकाओं से होते हुए कोशिका में जाती है और उससे समस्त शरीर में हमारे ऑक्सीजन पहुंचता है। इसी को हम कहते हैं सेलुलर श्वसन या वायवीय श्वसन। और कहाँ संपन्न होता है हमारा सेलुलर श्वसन या वायवीय श्वसन, इसको भी ध्यान में रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। कहाँ संपन्न होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कोशिका के किस भाग को पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है? पावर हाउस ऑफ सेल्स किसे कहा जाता है दोस्तों? तो माइटोकॉन्ड्रिया को। जैसा कि दोस्तों हम जो भी खाना खाते हैं, जो भी भोज्य पदार्थ लेते हैं, वो कहाँ पे जाकर के एनर्जी में कन्वर्ट होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। कैसे कन्वर्ट होता है दोस्तों कि माइटोकॉन्ड्रिया में बहुत सारे पाचन, बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं जो कोशिकीय श्वसन के फलस्वरूप यानी वायवीय श्वसन के फलस्वरूप भोजन को ऊर्जा के रूप में परिवर्तित कर देता है, इसलिए इसे कोशिका का पावर हाउस बोला जाता है।
यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया जो है ऊर्जा पैदा करने का एक मुख्य केंद्र है, जिसे कोशिकाओं का बिजली घर या पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है, क्योंकि इन्हीं में ऑक्सीकरण क्रिया का मुख्य भाग घटित होता है। इस ऑक्सीकरण की क्रिया में एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एडीपी से एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एटीपी नामक अधिक ऊर्जा वाले यौगिक का निर्माण होता है। यही ऊर्जा कोशिका के विभिन्न क्रियाकलापों में काम आती है। कौन? एटीपी, यानी भोज्य पदार्थों को ऊर्जा के रूप में एटीपी के रूप में कन्वर्ट कर देता है और उस एटीपी को, ऊर्जा को उस स्थान पर स्थानांतरित कर देता है जहां जहां हमको आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसी प्रकार का कि ऊर्जा कोशिका में ऊर्जा उत्पादन का सक्रिय स्थल क्या है? क्या है? अभी आप तुरंत पहले वाले क्वेश्चन में पढ़े कि कोशिका में ऊर्जा उत्पादन का सक्रिय स्थल क्या है, तो माइटोकॉन्ड्रिया। जहां भी ऊर्जा उत्पादन होने की बात आएगा दोस्तों वहां माइटोकॉन्ड्रिया ही सही होगा, आप ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका श्वसन और डैश है, आपको उसको फिल करना होगा, में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यानी कहने का तात्पर्य है कि माइटोकॉन्ड्रिया कोशिकीय श्वसन में भूमिका निभाता है और किस चीज में भूमिका निभाता है? चार ऑप्शन है, बताइए। तो आपको तुरंत जान लेना चाहिए ऊर्जा उत्पादन में, किसमें? कोशिकीय श्वसन में और ऊर्जा उत्पादन में ये महत्वपूर्ण भूमिका माइटोकॉन्ड्रिया निभाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? ये तो आप समझ गए, किसको कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को। अब उसी प्रकार से घुमा के पूछेगा कि कोशिका में ऊर्जा उत्पादन का सक्रिय स्थान है कौन है? तो माइटोकॉन्ड्रिया। दोस्तों उसी उसी क्वेश्चन को माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया कई बार अलग अलग तरह से घुमा घुमा के ही पूछा है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का नियंत्रण केंद्र किसे कहा जाता है? कोशिका का नियंत्रण केंद्र किसे कहा जाता है? न्यूक्लियस को, यानी केंद्रक को। केंद्रक क्या है? हमारे कोशिका का नियंत्रक केंद्र है, यानी इसे नाभिक ही कहते हैं। कोशिका क्रियाओं का निर्देशन करता है। नाभिकीय झिल्ली नाभिक को घेर रहती है, जैसे कि कोशिका को कोशिका झिल्ली घेरे रहती है, उसी प्रकार न्यूक्लियस यानी केंद्रक को केंद्रक झिल्ली घेरी रहती है, जिसे न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हैं, जिसे नाभिक झिल्ली बोलते हैं। कोशिका इसके घेर रहती है, जिसे कोशिका द्रव्य जो है साइटोप्लाज्म से इस अलग करती है। नाभिक में दोस्तों दो चीजें विद्यमान रहती हैं, दो ढांचे विद्यमान रहती हैं, जिसमें क्रोमोसोम्स एंड न्यूक्लियोली होता है। जैसा कि क्रोमोसोम यानी गुणसूत्र होता है, जिसमें डीएनए एंड हिस्टोन प्रोटीन होता है। डीएनए से जीन का निर्माण होता है दोस्तों, जिससे हमारे अनुवांशिकता की जीन जो है मूल इकाई होती है, जो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक अनुवांशिक गुणों को हस्तांतरित करती है। और न्यूक्लियो न्यूक्लियस यानी केंद्रक में न्यूक्लियोली होती है, जिसमें आरएनए प्लस प्रोटीन होता है, जो राइबोसोम को बनाने में सहायक होती है दोस्तों। यह न्यूक्लियोली प्रोटीन तथा आरएनए से निर्मित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्लोरोफिल किस रंग का होता है? क्लोरोफिल किस रंग का होता है? तो हरे रंग का होता है। जैसा कि आप सभी जानते होंगे, क्लोरोफिल के कारण ही हमारे पत्ते हरे रंग के दिखाई देते हैं। पर्णहरित के कारण रंग हरे रंग का एक प्रोटीन युक्त जटिल रासायनिक यौगिक है। क्लोरोफिल ही पेड़ पौधों के पत्तों में के हरे रंग के लिए उत्तरदायी होते हैं। यह प्रकाश संश्लेषण का मुख्य वर्णक है। इसे फोटोसिंथेसिस पिगमेंट भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसे आत्महत्या की शैली थैली भी कहते हैं? चार ऑप्शन है दोस्तों, चार ऑप्शन में से बताइए किसे आत्महत्या की थैली भी कहते हैं। तो इसमें सही आंसर है लाइसोसोम। लाइसोसोम को क्या क्या कहते हैं दोस्तों, अभी आप समझ जाएंगे दोस्तों। क्या होता है कि लाइसोसोम्स जो होता है इस कोशिका के अंदर सफाई का कार्य करता है। कैसे करता है? इसको जल अपघटक एंजाइम भी बोला जाता है। और यह क्या होता है, इसमें बहुत सारे पाचक एंजाइम्स होते हैं लाइसोसोम्स में, जो इसलिए इसको कोशिका का डाइजेस्टिव बैग भी बोला जाता है। आत्महत्या की थैली तो बोला ही जाता है, इसे कोशिका का पाचन बैग भी बोला जाता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, जो प्रोटीन तथा यह क्या करता है पाचक एंजाइम, इसमें प्रोटीन वसा को लिपिड्स यानी वसा यानी लिपिड्स को तोड़ देता है, तोड़ के पचाता है। प्रोटीन वसा तथा केंद्रक अम्ल को अलग अलग तोड़ देता है। और क्या करता है दोस्तों, जब कोई सूक्ष्म जीव कोशिका में प्रवेश करता है तो उन्हीं पाचक एंजाइम्स के कारण यह नष्ट हो जाता है। यह लाइसोसोम बैक्टीरिया को मारने का काम करता है, मृत कोशिका को नष्ट करने का काम करता है। जब पूरी कोशिका ही अनुपयोगी होती है तो लाइसोसोम लाइसोसोम जो होता है खुद फटकर पाचक रस यानी जल अपघटक एंजाइम्स को मुक्त कर देता है और जिससे पूरी कोशिका ही नष्ट हो जाती है। इसलिए इसको आत्महत्या की थैली यानी सुसाइड बैग कहा जाता है। एंड इसको एटम, कोशिका का एटम बम भी बोला जाता है। तो इतने नामों से लाइसोसोम को जाना जाता है। इसलिए आपको सभी टॉपिक्स पर ध्यान देना है दोस्तों।
नेक्स्ट है आपका, कोशिका के किस अंग को सेलुलर गार्बेज डिस्पोजल कहा जाता है? यानी कि सफाई करने का कार्य कौन सा अंग करता है? तो लाइसोसोम करता है। सेलुलर गार्बेज डिस्पोजल किसे कहा जाता है? तो लाइसोसोम को ही कहा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि इनमें से किस आधार पर प्रत्येक व्यक्ति को पहचाना जा सकता है और उनमें अंतर किया जा सकता है? किसके द्वारा पहचाना जा सकता है एक दूसरे को दोस्तों? जैसा कि आजकल के युग में डीएनए के जांच के द्वारा एक दूसरे को, एक, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को पहचाना जा सकता है। डीएनए जांच के आधार पर प्रत्येक व्यक्ति की पहचान और उनमें अंतर किया जाता सकता है। डीएनए के रूप चित्र की खोज जेम्स वाटसन एवं फ्रांसिस क्रिक द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। इस खोज के लिए इन्हें वर्ष उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वंशानुक्रम व्यक्ति के जन्मजात विशेषताओं का संपूर्ण योग है। यह परिभाषा किसने दी है दोस्तों? बहुत ही फेमस परिभाषा है, बहुत बार पूछा जाता है। यह परिभाषा है वी एन झा द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए का पूरा नाम क्या है? तो डीएनए का पूरा नाम है deoxyribonucleic acid. Next question है दोस्तों, वृद्धि को प्रभावित करने वाला कारक है कौन सा कारक है इसमें? अनुवांशिकता, पर्यावरण, जलवायु, इनमें से सभी। बताइए कौन सा कारक है वृद्धि को प्रभावित करने वाला कारक? तो अनुवांशिकता भी है, पर्यावरण भी है, जलवायु भी है, इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि जो अनुवांशिक विशेषताएं रक्त वर्ग, त्वचा के रंग, बाल, मानसिक दक्षता आदि का निर्धारण करती है, वे कोशिकाओं के अंदर मौजूद कतिपय सूक्ष्म कणों द्वारा नियंत्रित होती है, जिन्हें कहा जाता है। जैसा कि आप इस प्रश्न का संकेत समझ गए होंगे दोस्तों, किसकी बात कर रहा है ये? अनुवांशिक गुणों का। तो अनुवांशिक गुणों का वाहक कौन होता है? तो जीन होता है। इसका सही आंसर होगा जीन, क्योंकि दोस्तों जो लक्षण माता पिता में से संतान में पहुंचाए जाते हैं उन्हें अनुवांशिक लक्षण कहते हैं। और अनुवांशिक विशेषताएं जो रक्त वर्ग, त्वचा के रंग, बाल, मानसिक दक्षता आदि का निर्धारण करती है, वे कोशिकाओं के अंदर मौजूद इन सब सूक्ष्म कणों द्वारा नियंत्रित होती हैं, जिन्हें जीन कहा जाता है। और ग्रेगर जॉन मेंडल को अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी होती है? दोस्तों होती है तो क्रोमोसोम्स की संख्या तेईस जोड़े होती हैं। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे देखिए ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर जोड़ों में दिया रहेगा तेईस जोड़े होगा, अगर ऐसे ही संख्या दिया रहेगा बिना जोड़े का तो छियालीस होगा। छियालीस गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं और जोड़ों में तेईस जोड़े। दोस्तों मानव में क्रोमोसोम्स यानी गुणसूत्र की संख्या तेईस जोड़े यानी छियालीस होती हैं। इनमें से बाईस जोड़े यानी कि जो होती हैं ऑटोसोम तथा एक जोड़ी जो होती है तेईसवां जोड़ी लिंग गुणसूत्र होता है, जिससे, जिसे सेक्स क्रोमोसोम्स भी कहते हैं। मादा में लिंग गुणसूत्र में दो यक्स गुणसूत्र एन एंड नर में यक्स एंड वाई गुणसूत्र होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, व्यक्तिगत भेद इनके कारण होते हैं। जो इंडिविजुअल डिफरेंसेज होते हैं दोस्तों, किसके कारण होते हैं व्यक्तिगत भेद? वंशानुक्रम एंड वातावरण प्रभाव के कारण। दोस्तों जैसा कि शारीरिक दक्षता जो हमारा फिजिकल फिटनेस होता है एवं व्यक्तिगत भेद विशेष व्यक्तित्व के कारण होता है। इसे प्रभावित करने वालों में वंशानुक्रम एवं वातावरण दोनों का योगदान होता है। लेफ्टन के अनुसार पैतृक गुण या जेनेटिक मेकअप की नींव पर व्यक्तित्व टिका है, इसी पर उसके व्यवहार का निर्माण होता है। वातावरण की सभी स्थितियां व्यक्तित्व को प्रभावित करती हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक दक्षता को प्रभावित करने वाला मुख्य कारक है। तो इसमें भी क्या आंसर होगा? शारीरिक दक्षता यानी कि फिजिकल फिटनेस। शारीरिक दक्षता हो गया, व्यक्तिगत भेद हो गया दोस्तों, यानी individual differences and physical fitness, इन दोनों को प्रभावित करने वाला मुख्य कारक है वंशानुक्रम एंड वातावरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि रंग वर्णांधता यानी कलर ब्लाइंडनेस में व्यक्ति किन रंगों में भेद नहीं कर पाता है? तो लाल व हरा रंग को में वो भेद नहीं कर पाता है रंग वर्णांधता यानी कलर ब्लाइंडनेस में। रंग वर्णांधता यानी कलर ब्लाइंडनेस जो होता है आंखों का एक रोग होता है जिसमें रोगी को किसी एक या एक से अधिक रंगों का बोध नहीं हो पाता है। यह अवस्था अक्सर अनुवांशिक होती है। इसके अन्य कारणों में से कुछ नेत्र रोग और दवाएं भी शामिल होते हैं। वर्णांधता आमतौर पर लाल व हरे रंग के प्रकाश में अंतर नहीं कर पाते हैं। दोस्तों बच्चों का लिंग निर्धारण होता है किसके द्वारा? पिता के गुणसूत्रों द्वारा कि माता के गुणसूत्रों द्वारा या दोनों के गुणसूत्रों से? तो इसका सही आंसर है पिता के गुणसूत्रों से।
जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मानव में संतान के लिंग निर्धारण यानी में पुरुषों की प्रमुख भूमिका होती है, क्योंकि पुरुषों में यक्स वाई लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं और स्त्रियों में यक्स यक्स पाए जाते हैं। अर्धसूत्री विभाजन द्वारा युग्मकों अर्थात शुक्राणु, स्पर्म तथा अंडाणु ओवम का निर्माण होता है तथा ये अगुणित होते हैं। इन युग्मकों के निषेचन से युग्मनज यानी जाइगोट बनते हैं, जिससे बालक में चौवालीस प्लस यक्स वाई गुणसूत्र यानी पूरा मिला के छियालीस गुणसूत्र तथा बालिकाओं में भी यही गुणसूत्र होते हैं। बालिकाओं में चौवालीस प्लस यक्स यक्स गुणसूत्र होते हैं। तो बच्चों का लिंग निर्धारण होता है पिता के गुणसूत्रों द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हीमोफीलिया में क्या होता है? इसका सही आंसर है रक्त का थक्का नहीं बनता है। रक्त थक्का नहीं, रक्त का थक्का नहीं जमता है हीमोफीलिया में। बहुत भयंकर बीमारी है दोस्तों। हीमोफीलिया एक ऐसा विकार है जिसमें सामान्य ढंग से रक्त का थक्का नहीं जम पाता है। यह एक अनुवांशिक रोग है। इसके लक्षणों में कई बड़ी या गहरी खरोंचें होती हैं, जोड़ों का दर्द व सूजन होता है, अनपेक्षित रक्त स्राव या मूत्र या मल में रक्त का शामिल होना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है, किन्हें कहा जाता है? तो जॉन मेंडल को अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। ग्रेगर जॉन मेंडल को अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। यह एक ऑस्ट्रेलियाई पादरी थे जिन्होंने वंशानुक्रम के सिद्धांत का विकास किया था और इनका यह सिद्धांत मटर के पौधे पर किए गए प्रयोग पर आधारित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या अनुवांशिक अक्षय निधि के रूप में जाना जाता है? अनुवांशिक अक्षय निधि में दोस्तों ध्यानपूर्वक क्वेश्चन को पढ़िएगा। इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से क्या अनुवांशिक अक्षय निधि के रूप में जाना जाता है? सहन शक्ति, लचीलापन, सामर्थ्य। इन तीनों को तो हम बाद में हासिल करते हैं, लेकिन जो तेजी तीव्रता होता है यह अनुवांशिक होता है। यही अनुवांशिक अक्षय निधि के रूप में जाना जाता है दोस्तों। जैसा कि अनुवांशिकी जीव विज्ञान की वह शाखा है दोस्तों जो उत्पत्ति मूलक विज्ञान से जुड़ी हुआ है, जुड़ा हुआ है। कुछ विशेषताएं एवं विशेषताएं हो, ऐसी होती हैं जो बच्चों को अपने माता-पिता के जीन से मिलती हैं, जो विशेषताएं अगली पीढ़ी को हस्तांतरित हो सकती हैं। उनमें कौन-कौन से होता है, ध्यानपूर्वक सुनिएगा। जो जैसे कि ऊंचाई हो गया, शरीर का रचना हो गया, गति, फुर्ती, बुद्धि, स्वभाव, दैहिक क्रियाशीलता, ये सब अनुवांशिक लक्षणों, लक्षण होते हैं जो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में हस्तांतरित होती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लो, रो, लोगों की शारीरिक भिन्नता कैसे होती है? तो आपको सही आंसर देना होगा, शारीरिक भिन्नता कैसे होती है, अनुवांशिकता से होती है कि वातावरण से होती है? तो यह अनुवांशिकता से होती है, क्योंकि यह जीन द्वारा निर्धारित होती है, जो हमारी शारीरिक भिन्नता होती है। जीवित प्राणियों में जीन बहुत ही शक्तिशाली होता है, क्योंकि यह एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक वृद्धि की तर्ज को नियंत्रित करते हैं। जो विशेषताएं अगली पीढ़ी को हस्तांतरित हो सकती हैं उनमें ऊंचाई, शरीर रचना, गति, रंग, स्वभाव, दैहिक क्रियाशीलता आदि शामिल होती हैं। इस प्रकार लोगों की शारीरिक भिन्नता जो है वह आनुवांशिक की आनुवांशिकता पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि इनमें से कौन अभिप्रेरणा के सिद्धांत का जीव वैज्ञानिक अधिगम होता है? तो इसका सही आंसर है उद्गार का सिद्धांत। उद्गार यानी दोस्तों यहाँ पे कहने का तात्पर्य है सहज वृत्ति यानी इंस्टिंक्ट, सहज वृत्ति जो जन्मजात क्रियाएं होती हैं, सहज प्रवृत्ति। उद्गार का सिद्धांत यानी जो अभिप्रेरणा के सिद्धांत का जीव वैज्ञानिक अधिगम होता है, उद्गार का सिद्धांत यानी सहज प्रवृत्ति का सिद्धांत। यह व्यवहार विशेष तरफ जीवों के स्वाभाविक झुकाव को कहते हैं, यानी जो मूल प्रवृत्ति होता है हमारा, जो जन्मजात हमारी भावनाएं होती हैं, प्रेरणाएं होती हैं, सहज प्रवृत्ति वृत्ति में कोई प्रशिक्षण शामिल नहीं होता है, यह अंतर्निहित हमारे होता है और किसी प्रशिक्षण के बिना ही प्रयोग के लिए तैयार रहती है। ये प्रवृत्तियां जैविक रूप से प्रेरित होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन कारक ऐसा है जिसमें किसी भी तरह परिवर्तन संभव नहीं है? हम किसमें परिवर्तन नहीं कर सकते दोस्तों? वंशानुक्रम विशेषता में। वंशानुक्रम विशेषता में हम परिवर्तन नहीं कर सकते हैं, जबकि पर्यावरणीय विशेषता में हम परिवर्तन कर सकते हैं, लेकिन वंशानुक्रम विशेषता में हम परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। कैसे? कि वंशानुक्रम विशेषता एक ऐसा कारक है जिसमें समानता किसी तरह का परिवर्तन संभव नहीं है। जैसा कि हम जानते हैं कि जीवों के मानसिक एवं शारीरिक गुणों के एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में हस्तांतरित को वंशानुक्रम या अनुवांशिकता कहते हैं, अर्थात जीवों को अपने माता-पिता से प्राप्त शारीरिक एवं मानसिक गुणों में परिवर्तन हम संभव नहीं कर सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से क्या वंशानुक्रम का विषय है? क्या है वंशानुक्रम का विषय? आचरण है कि व्यक्तित्व के लक्षण है कि ढंग और शिष्टाचार है कि आदत और दिनचर्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पे आचरण है, ढंग शिष्टाचार है, आदत और दिनचर्या है, ये जन्म के बाद हम सीखते हैं।
पर्यावरण में रह करके, वातावरण में रह करके, लेकिन व्यक्तित्व के जो लक्षण हैं वो हमको वंशानुक्रम से प्राप्त होती है। इसका सही आंसर होगा व्यक्तित्व के लक्षण। तो दोस्तों ये था सीरीज नंबर वन। दोस्तों आप I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, सभी क्वेश्चंस आपको याद हो गए होंगे। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों, एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके। और आप सभी मेरे वीडियोज को हर रोज देखते रहिए दोस्तों, क्योंकि हर रोज अब क्वेश्चन सीरीज का MCQ क्वेश्चंस आएगा जो आपको विद एक्सप्लेनेशन के साथ पूरा बताया जाएगा, यानी कि जो एक बार आप सुन लेंगे, पढ़ लेंगे, वो आपको कभी भूलने वाला नहीं रहेगा दोस्तों। एंड दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।